So this was question number 16। काफ़ी इंटरेस्टिंग था। स्वैपिंग करना या नहीं करना वो डिपेंड करता है कि स्वैपिंग करने से फ़ायदा हो रहा क्या। बिना स्वैपिंग किए 10% का इंटरेस्ट दे रहा हूँ, स्वैपिंग करने के बाद इतना इंटरेस्ट दूंगा अगले 7 सालों तक, क्या मतलब बनता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका हो गया। अब मैं आपका बस एक छोटा सा क्वेश्चन था जो डेरिवेटिव्स के आखिरी में था, तो ये जो क्वेश्चन पेंडिंग था देखो पढ़ लेते हैं, ख़त्म करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। टीएमसी डेरिवेटिव्स का आखिरी वाला जो पेंडिंग था, TMC holding has a portfolio of shares. यहाँ इंटरेस्ट रेट नहीं है सर, स्वैपिंग ज़रूर है, इंटरेस्ट रेट नहीं है, इसलिए डेरिवेटिव्स में डाला था। टीएमसी होल्डिंग लिमिटेड एक कंपनी है जिसने शेयर्स खरीद रखे हैं, ठीक है, ऑफ अ डाइवर्सिफाइड कंपनीज, और वो 400 करोड़ के शेयर्स खरीद रखे हैं। Enters into a swap arrangement with none bank, एक बैंक है नन बैंक। सो हम यहाँ पे डायग्राम निकाल लेते हैं। This is question number 64 derivatives, ठीक है। सो ये टीएमसी है, ये मार्केट है। टीएमसी ने मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रखा है 400 करोड़ का, ठीक है, शेयर्स खरीद रखे हैं। क्या इनकम होती है उनसे? इक्विटी डिविडेंड या ऐसा कुछ मिलता होगा। अब वो स्वैप अरेंजमेंट में एंटर करते हैं नन बैंक के साथ में, तो एक बैंक भी ले लेते हैं सर, ये नन बैंक है, ठीक है। अब on the terms that, terms क्या है ध्यान देना, स्वैपिंग है तो कस्टमाइज टर्म होती है, दो पार्टीज मिलके डिसाइड करती है, तो इसलिए मैं कोई फॉर्मूला नहीं बता सकता स्वैपिंग का, हर क्वेश्चन अपना नया होता है। That it will get 1.15% quarterly on notional principal of 400 crore, यानी 400 करोड़ पे 1.15% का क्वार्टरली इनकम मिल जाएगा, नन बैंक देगा टीएमसी को, तो टीएमसी भी कुछ देना चाहिए नन बैंक को। ये फिक्स है सर, फिक्स है, मुझे हर क्वार्टर में मिल जाएगा टीएमसी को, लेकिन देगा क्या? In exchange of the return on portfolio which is exactly tracking the Sensex. तो जितना भी पोर्टफोलियो पे रिटर्न आएगा मेरा, मैं उतना दे दूंगा। और ये पोर्टफोलियो रिटर्न कैलकुलेट कैसे होगा? इस पोर्टफोलियो का बीटा है 1, क्योंकि उसने बोला एग्जैक्टली ट्रैकिंग द सेंसेक्स, तो ये डिपेंड करता है सेंसेक्स के रिटर्न पे। तो सबसे पहले आप सेंसेक्स का रिटर्न कैलकुलेट करो उस क्वार्टर का, उतना पैसा 400 करोड़ पे आप नन बैंक को दे दोगे और हर क्वार्टर में 1.15 नन बैंक से ले लोगे। अब कभी आपको यहाँ पे प्रॉफिट आ सकता है, कभी लॉस आ सकता है, कुछ भी। देखो अगर सेंसेक्स ने 2% का रिटर्न दिया या एक ही परसेंट का रिटर्न दिया किसी महीने में या किसी क्वार्टर में, तो 400 करोड़ पे 1% होता है 4 करोड़। तो उस टाइम पे क्या होगा, टीएमसी 4 करोड़ देगा और 1.15 यानी कि 4.6 ले लेगा, टीएमसी का फ़ायदा है 0.6 का। अब और एक चीज़, मान लो कि माइनस वन परसेंट का सेंसेक्स का रिटर्न है, यानी सेंसेक्स का नुकसान हो गया तो पोर्टफोलियो का भी नुकसान हो गया। अब नुकसान कैसे दे? नुकसान देने का मतलब है पैसा लेना, तो उस टाइम पे 4 भी लेंगे, 4.6 भी लेंगे। नुकसान देना तो वो नुकसान की भरपाई करेगा ना नॉन बैंक, हमने उसको नुकसान दे दिया, भाई तू नुकसान की भरपाई कर, तो वो नुकसान की भरपाई करेगा आपके। तो उस टाइम पे दोनों जगह से आपको पेमेंट आएगा। फायदा देना तो पैसा गया, लॉस देना तो पैसा आया। यही तो हमें देखना है, ध्यान देना आप। सेंसेक्स जो अभी 21,600 चल रहा है, अब आपको बताना है कि नेट पेमेंट कितना रिसीव किया या दिया at the end of each quarter. अगर सेंसेक्स की ये चार वैल्यूज आपको दे देते हैं हम, 21,600 से हर क्वार्टर पे निकाल लो कि रिटर्न क्या हुआ। पहले तो सेंसेक्स का रिटर्न निकालो, कैसे निकालोगे सर? 21,600 और 21,860 में जो डिफरेंस है 260 का डिवाइडेड बाई 21,600, रिटर्न आएगा, पॉजिटिव रिटर्न आएगा, दे दो और 1.15 ले लो। ठीक है, देखो कैसा कैसे कैलकुलेशन होगा। क्वार्टर 1 2 3 4 सेंसेक्स इक्कीस आठ सौ साठ, इक्कीस सात सौ अस्सी, इक्कीस आठ सौ साठ, इक्कीस सात सौ अस्सी, बाईस हज़ार अस्सी और इक्कीस हज़ार नौ सौ साठ। ठीक है, रिटर्न परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करोगे? बहुत सिंपल सर, इक्कीस हज़ार आठ सौ साठ माइनस इक्कीस हज़ार छः सौ डिवाइडेड बाई इक्कीस हज़ार छः सौ यानी twenty one thousand six hundred. ये आया रिटर्न आपका one point two zero three seven percent. ऐसे ही आप, आप हर बार का निकाल लोगे। अगले क्वार्टर के लिए बेस वैल्यू बदल जाएगी, इक्कीस twenty one seven eighty minus twenty one eight sixty, पुराने क्वार्टर की वैल्यू, यहाँ निगेटिव आंसर आएगा point three six five nine, तो point three six six zero minus में आ गया। यहाँ पे बढ़ गया ना यहाँ पे तो पॉजिटिव आया 1.3774%। और यहाँ पे लास्ट वाला इक्कीस नौ सौ साठ minus twenty two zero eight zero divided by twenty two zero eight zero, point five four three five. देखो ये है सर सेंसेक्स का रिटर्न, इतना ही आपको उसे देना है। सो पेमेंट 400 करोड़ पे ये पेमेंट आ जाएगा, कैलकुलेट कर लो, 4.8148, 1.464, लेकिन लॉस 5.5096, 2.1740। देख रहे हो, पेमेंट में आप प्रॉफिट दे रहे हो तो समझ आता है, लॉस दे रहे हो इसका मतलब आपको और लेना पड़ेगा। और रिसिप्ट क्या आएगी, रिसिप्ट हर बार सेम रहेगी क्योंकि आपने 1.15 लेने का डिसाइड कर चुके थे। तो 400 पे 1.15 अगर आप कैलकुलेट करोगे दैट इज़ 4.6, तो 4.6, 4.6, 4.6, 4.6 नेट पेमेंट। ध्यान दो क्या होगा, 4.8 दोगे 4.6 लोगे, नेट में देना बनता है, माइनस 0.2148 दोगे, मतलब इतना आपका नुकसान हो गया। इस केस में 4.6 लोगे, 1.464 भी लोगे तो आपका फ़ायदा हो गया 6.064 का, क्योंकि पहले तो उस वो लॉस की भरपाई करेगा, फिर आपको ये भी देगा, तो दोनों आपका फ़ायदा है। यहाँ आपका नुकसान है और ये आपका फ़ायदा है। समझा आपको? The good part is loss देने का मतलब क्या होता है ये आपको समझ में आना चाहिए। लॉस देना यानी एक तरह से लेना ही हो गया। आंसर मैच कर लेते हैं सर एक बार, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक होगी तो वो ठीक कर लेंगे। देख लो, पॉइंट माइनस में आया पॉइंट टू वन फोर एट, फिर सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स फोर लेना है, minus nine zero, minus point nine zero nine six लेन देना बनता है, six point seven seven four zero लेना बनता है। और ये पूरा सेम कैलकुलेशन यहाँ पे भी दिया हुआ, उसका फॉर्मेट सेम ही रहेगा, अब आप करें हम करें या इंस्टीट्यूट करें। उन्होंने सेंसेक्स ले लिया, सेंसेक्स का रिटर्न ले लिया, उस रिटर्न को 400 से मल्टीप्लाई कर दो, इतना देना बनता है, निगेटिव में देना यानी कि लेना, और इतना लेना बनता है, ये टोटल आ गई आपकी।
इसको बोलते हैं स्वैपिंग। लेन देन होगा सर, उसकी डायग्राम ये रही। डायग्राम निकालने पे आप most of the time realise करोगे कि काफ़ी सारी चीज़ें आसान हो जाती है। So with this we finish the interest rate risk management chapter. कुछ क्वेश्चन पेपर के जो क्वेश्चन है वो डिस्कस करना बाकी है, वो तो हम सिलेबस कंप्लीट होने के बाद ही करेंगे ताकि एक साथ में वो पेपर पूरा डिस्कस भी कर लो। इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट को अब रिवाइज करिए सर, साथ साथ में आपको बहुत मज़ा आएगा। After this lecture we are going to start with the practical portion of the foreign exchange and risk management. ध्यान रहिए, ध्यान रखिए कि थ्योरी बाकी है और वो हम कवर अप करेंगे। हर क्वेश्चन को शुरू करने के पहले आप पढ़िए, आप सॉल्व करिए, गलतियाँ करिए, मिस्टेक करिए, जितना भी है। उसके बाद कंपाइलर में आंसर को समझने की कोशिश करिए, उसके बाद वीडियो देखो, समझो और फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें मार्क करो। This is the best approach and the only thing which will secure your exemption in SFM। बाकी कोई भी अप्रोच फॉलो कर लो आप, आप खुद को बेवकूफ़ बना सकते हो सर, मेरा तो कुछ बिगड़ेगा भी नहीं। तो please make sure you are following the right approach. हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ। See you.